बिहार पुलिस जिस बात पर घर से उठाकर ले जाएगी, Assam Police वो बात करने पर सुरक्षित घर छोड़कर जाएगी। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं न्यूज़ 28। तो जैसे कि आप जानते हैं, बिहार में शराबबंदी है। शराब पीने पर पुलिस केस हो जाता है। शादी पार्टी हो या आने वाले नए साल का जश्न, बिहार वासियों के लिए माहौल तो ड्राई ही है। इसीलिए नए साल के जश्न पर हम करेंगे कुछ प्रबंध स्टाइल में Assam Police ने ज़्यादा ड्रंक होने वाले लोगों को घर छोड़कर आने का इंतजाम किया है। साल के आखिरी दिन की पार्टियों में जिन लोगों ने ज़्यादा पी ली हो, वे इन हेल्पलाइन नंबर पर बात करके घर छोड़कर आने की मदद मांग सकते हैं। उन्होंने कहा है कि नए साल के जश्न में होने वाली सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के मद्देनजर शुरू की गई है। पुलिस ने दो हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं, वो है nine eight five four six eight four seven six zero और nine nine five four seven five eight nine six one. Media से बात करते हुए एसपी लीना ने कहा, हर किसी को 31 दिसंबर की रात जश्न मनाने का अधिकार है। जश्न के दौरान अगर किसी को ड्रिंक करने के बाद परेशानी होती है और वह घर या कहीं दूसरी जगह जाने में खुद को असमर्थ पाते हैं, तो पुलिस विभाग ने उनके लिए जिला प्रशासन की मदद से गाड़ियों का इंतजाम किया है। Assam Police के इस कदम से ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि वह शराब नोशी को बढ़ावा दे रहे हैं, बल्कि ये तो एक्सीडेंट और पीने के बाद होने वाली झड़पों को कम करने के लिए फैसला लिया गया है। राज्य पुलिस ने तो मज़ेदार ट्वीट में ड्रिंक एंड ड्राइव करने वाले लोगों के लिए डीजे की व्यवस्था की बात की है। नहीं समझे? डीजे की व्यवस्था यानी लॉकअप में डालने की व्यवस्था। तो आपको क्या लगता है Assam Police का ये फैसला कितना सही है और कितना गलत? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने विचार बताएं। चैनल को Subscribe करना ना भूलें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए नमस्कार।